Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों ने ये blouse ki cutting कल के वीडियो में यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया था। अब हमें यहाँ पर इसकी आगे सिलाई लगानी है। तो जैसे कि आपको पता है कि स्लीव्स में हमारा पूरा लेंथ नहीं आया, तो कैसे ज्वाइंट वगैरह लगाएंगे, तो सारा कुछ आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो चलो यहाँ पर सबसे पहले हमने अपना फ्रंट पार्ट उठा लिया है जो हमने कटिंग किया था। अब फ्रंट पार्ट लेने के बाद फ्रंट पार्ट को हमने अपने मेन फैब्रिक के उल्टे साइड में रखा हुआ है, अस्तर वाला फैब्रिक। और बस यहाँ पर हम सब जगह से बिल्कुल साइड साइड से एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे। तो चलो यहाँ पर साइड साइड से पूरे में हम सिलाई लगा के इसे रेडी कर लेते हैं। इस तरीके से हमने सिलाई लगा लिया। अब जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें बाकी साइड से कटिंग कर देनी है, बिल्कुल अस्तर वाले फैब्रिक के बराबर से। बस हम नीचे का फैब्रिक नहीं कट करेंगे, क्योंकि हमने आपको बताया था कटिंग करते समय कि नीचे से हम मेन फैब्रिक थोड़ा ज़्यादा ले लेंगे और पलटने के लिए हमें वही हो जाएगा। अब हमको इसको सेंटर से अलग करना होगा, क्योंकि यहाँ पर हमारी हुक पट्टी और आई पट्टी लगेगी। तो यहाँ पर हमने दोनों साइड से जो खींची थी दोनों साइड हमने सिलाई लगाया, बीच से कटिंग कर लिया। अब यहाँ पर हमें बेल्ट निकालनी होगी, तो दोनों पे हम यहाँ पर क्या करेंगे, दोनों साइड से जो हमारा निशान लगा है दोनों साइड से सिलाई लगा लेंगे और बीच से इसको भी कट कर लेंगे। तो इस तरीके से अच्छे से इसको हमने यहाँ पर सिलाई लगाया और कट कर लिया। सेम तरीके से दूसरा वाला पार्ट भी हमने कटिंग कर ली है। अब यहाँ पर हम एक एक पार्ट जोड़ेंगे। तो चलो यहाँ पर हमने ऊपर वाला पार्ट ले लेना है। लेने के बाद अब हम यहाँ पर इस तरीके से जो हमने टक्स का निशान लगाया, सबसे पहले नीचे वाला टक्स को इस तरीके से पकड़ेंगे। पकड़ने के बाद यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो चलो यहाँ पर अब हम सिलाई लगा लेते हैं। हमने सिलाई लगा लिया। अब सेम तरीके से जैसे हमने इधर साइड सिलाई लगाया है, सेम ऐसे ही बाकी के बचे हुए तीनों टक्स पे भी सिलाई लगा लेनी है। तो चलो हम यहाँ पर भी सिलाई लगा के इसे रेडी कर लेते हैं। तो देख सकते हो इस तरीके से ये हमारे चारों टक्स बन के रेडी हो गए हैं। देखो ठीक, अब ये टक्स बनाने के बाद हमको अपनी बेल्ट जोड़नी है। तो बेल्ट को ऐसे लगाएंगे, जैसे हमने गोलाई में इसे कट किया है वैसे ही इसको हम जोड़ेंगे। तो बस यहाँ पर आगे की साइड हाफ इंच निकालते हुए ऐसे रखेंगे और बस यहाँ पर एक हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाएंगे। तो चलो यहाँ पर वैसे ही गोलाई पे हम यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेते हैं। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब इसके बाद इसको पूरा ओपन करेंगे और यहाँ पर ऊपर से फिर से एक बार सिलाई लगा देंगे। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब आगे की साइड जो एक्स्ट्रा का कोना निकला हुआ है उसे हम कट कर देंगे। तो ये हमने यहाँ पर एक साइड का पल्ला बना लिया है। अब सेम तरीके से दूसरे साइड का भी पल्ला बना के रेडी कर लिया है। तो दोनों पल्ले हमारे बन के रेडी हो गए हैं। अब हमारी यहाँ पर बीच में हुक पट्टी और आई पट्टी लगेगी, घटुआ पट्टी बढ़ुआ पट्टी।
तो यहाँ पर हम अपनी घटवा पट्टी और बढ़वा पट्टी के लिए मेन फैब्रिक, अस्तर फैब्रिक दोनों की पट्टी लिया है, लेकिन घटवा पट्टी के लिए सिर्फ अस्तर का पट्टी चाहिए। तो चलो यहाँ पर जो हमने घटवा पट्टी के लिए बना कैसे बनाएंगे वो देखते हैं। तो सिर्फ अस्तर की पट्टी लिया और आगे से एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। इसको पूरा ओपन करेंगे, जो मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को करेंगे और जो भी एक्स्ट्रा है उसे हमने कट कर दिया है, ऊपर से सिलाई लगा दिया है। अब हम इसको ऐसे अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे और हाथ से प्रेस करेंगे और फिर से इसको हम अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे और बस साइड से हम क्या करेंगे, बड़ी बखिया से सिलाई लगा देंगे। बाद में यहाँ पर हमें तुरपाई करनी होगी। तो इस तरीके से हमने बड़ी बखिया से सिलाई लगा लिया है। ये हो गई हमारी घटुआ पट्टी। अब चलो हम बढ़ुआ पट्टी बनाना सीखेंगे। तो घटुआ पट्टी हमारी बन के रेडी हो गई है और बढ़ुआ पट्टी के लिए सबसे पहले हमें पट्टी तैयार करनी होगी। तो मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक ले लेना है। मेन फैब्रिक के उल्टे साइड में अपना अस्तर वाली पट्टी रखना है इस तरीके से, और इसको भी साइड साइड से सब जगह से सिलाई लगा लेनी है। तो चलो यहाँ पर इसे सिलाई लगा लेते हैं और फिर इसके बाद जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक होगा उसे हम कट कर लेंगे। तो ये हमने सिलाई लगाया। सिलाई लगाने के बाद इसके एक्स्ट्रा की फैब्रिक की कटिंग कर लेंगे। एक साइड से हम यहाँ पर इसकी कटिंग नहीं करेंगे लंबाई वाले कपड़े में मेन फैब्रिक को, ठीक। जितना मेन फैब्रिक है उसको अब हम अंदर की साइड को एक तरफ से फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे फिर से। तो इस तरीके से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। कटा हुआ कपड़ा हमारा अंदर चला गया है, फिनिशिंग है एक साइड। अब हम ले लेते हैं अपना पार्ट जो हमें जिधर साइड बड़वा पट्टी लगानी है। तो ये हमने यहाँ पर अपनी पट्टी ली। लेने के बाद इसको हम ऐसे रखेंगे, जो मेन फैब्रिक है उसको नीचे की साइड और जो हमारा फोल्ड साइड था उधर बाहर की साइड को रखना है और बस आगे से इस तरीके से एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेनी है। अब इसको पूरा ओपन करेंगे, जो मार्जिन है उसको पट्टी की साइड को करेंगे और फिर इस पट्टी को हम इस तरीके से एक बार फोल्ड करेंगे। ऐसे फोल्ड करने के बाद हाथ से प्रेस करेंगे और फिर इसको हम ऐसे पलट करके रख लेंगे और यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है और जो भी एक्स्ट्रा की पट्टी थी हमने उसे कट कर दिया है। तो इस तरीके से ये हमारी घटुआ पट्टी बढ़ुआ पट्टी बन के रेडी हो गई है। अब घटुआ पट्टी को बढ़ुआ पट्टी के ऊपर इस तरीके से लगा ऊपर उठा के रखेंगे और यहाँ पर इसे पिन से सिक्योर कर देंगे, बाकी की फिटिंग डालने में आसानी रहेगी। तो चलो अब हम ले लेते हैं अपना पीछे का पल्ला, आगे का पल्ला रेडी कर लिया है। अब पीछे का पल्ला लेने के बाद पीछे के अस्तर वाले फैब्रिक को हमने मेन फैब्रिक के उल सीधे साइड में रखा है और यहाँ पर नीचे से कटिंग कर देनी है। फिर इसको हम ऐसे पूरा सीधा कर लेंगे, सिर्फ हमने नीचे की साइड सिलाई लगाया है। अब जो मार्जिन है उसको हम अपने अस्तर की साइड को करते हुए एक बार यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगा लेंगे और ऐसे सिलाई लगाने के बाद अब इसको हम ऐसे पलट लेंगे। पलटने के बाद अब हम फिनिशिंग वाली ऊपर से सीधे साइड से सिलाई लगा देंगे। तो चलो यहाँ पर ऊपर से अब हम सीधे साइड से सिलाई लगा लेते हैं।
तो देखो इस तरीके से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब इसको हम पूरा ओपन करेंगे इस तरीके से और यहाँ पर अब हम उल्टे साइड से मेन फैब्रिक और अस्तर फैब्रिक को बराबर से सिलाई, मतलब साइड साइड से बिल्कुल अस्तर फैब्रिक के साइड से हम पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो देखो इस तरीके से हमने यहाँ पर पूरे में सिलाई लगा लिया और जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें अस्तर के फैब्रिक के बराबर से कटिंग कर लेनी है। तो चलो हम इसे कट कर लेते हैं। तो देख सकते हो इस तरीके से ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया। ये हो गया हमारा पीछे का पल्ला। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको पलट करके ले लेंगे। लेने के बाद यहाँ पर जो हमने डॉट के निशान डाले थे वहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। सेम ऐसे ही दूसरी साइड भी सिलाई लगा लेंगे। तो दोनों डॉट पर हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। ये हमारे डॉट कंप्लीट हो गए हैं। अब हम इसको ऐसे पलट करके ले लेंगे। ये है हमारा सीधा साइड और पीछे का पल्ला। और अभी हमने जो आगे का पल्ला बना के रेडी करके रखा था उसको ले लेंगे। लेने के बाद दोनों का सीधा साइड अंदर की साइड को रखेंगे और बस यहाँ पर दोनों का उल्टा साइड रखते हुए ऊपर से शोल्डर पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे। सेम तरीके से दूसरे वाले शोल्डर पर भी सिलाई लगा लेंगे। तो देख सकते हो दोनों पे हमने सिलाई लगा लिया। इसके बाद यहाँ पर हमारा सीने का नाप डलेगा और नीचे कमर का, तो जो हमारा सीने का नाप है जैसे कि हमारा है छत्तीस साइज़ का, तो छत्तीस का हाफ करेंगे अठारह आएगा। अठारह इंच पर यहाँ पर निशान लगा देंगे और नीचे कमर का नाप डालेंगे। तो जो भी हमारी कमर साइज़ है, तो कमर साइज़ है हमारी तीस, तो तीस का हाफ करेंगे पंद्रह आएगा। बस यहाँ पर जो हमारा जहाँ तक बैक पार्ट आया है वहाँ पर हम पंद्रह इंच पर निशान लगाएंगे बैक पार्ट के पास से, ठीक जहाँ तक हमारी बैक पार्ट की लंबाई है, क्योंकि वो तो हमारा पूरा रेडी है। अब हमने वहाँ पर पॉइंट दिया। पॉइंट देने के बाद इस तरीके से सीधी लाइन खींच देंगे दोनों साइड और उसी लाइन के ऊपर यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। एक सिलाई उसके बाहर से लगाएंगे और जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें कट कर लेना है। तो इस तरीके से यहाँ पर इसे हमें बराबर से कटिंग कर लेनी है। ये हमने यहाँ पर अच्छे फिनिशिंग से कटिंग कर दिया बराबर से और जो पीछे का पल्ला एक्स्ट्रा है उसे हमें इस तरीके से एक बार फोल्ड करेंगे और फिर से फोल्ड करेंगे, यानी कि कटे हुए कपड़े को अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। अब जैसे हमने इधर कंप्लीट किया है सेम तरीके से दूसरे साइड भी कंप्लीट कर लेंगे। और यहाँ पर हमारा दूसरा पल्ला दूसरे साइड भी हम फिटिंग वैसे ही डाल लेंगे। मैंने स्पीड बढ़ा दी है। तो देखो ये हमने दोनों साइड फिटिंग बना के रेडी कर लिया है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, उलट पलट करके ले लेंगे। पलटने के बाद पीछे वाले पल्ले के बराबर से इतना कट कर देंगे जो हमारा ऊपर नीचे है, इसको हम बराबर से कट कर लेंगे क्योंकि इसको अभी हमें फोल्ड करना होगा पीछे वाले पल्ले के बराबर से। तो चलो इसे हम पहले बराबर से कटिंग कर लेते हैं।
तो ये हमने यहाँ पर कटिंग कर लिया। कटिंग करने के बाद जो एक पिन हमने लगा के रखा था उनको निकाल देना है। निकालने के बाद इसको पूरा ओपन करेंगे, ऐसे फैला लेंगे। फैलाने के बाद जो हमारा मार्जिन है, दोनों का मार्जिन आगे वाले पल्ले की तरफ को रखेंगे, सीधे साइड को, और फिर यहाँ पर हम पीछे वाले पल्ले के बराबर से इस तरीके से नीचे से पहले एक बार हाफ इंच फोल्ड करेंगे, फिर से हाफ इंच फोल्ड करेंगे और पीछे वाले पल्ले के बराबर से फोल्ड करते हुए इसको रखेंगे और बस यहाँ पर साइड से बड़ी बखिया पे सिलाई लगा लेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें तुरपाई करनी होगी और ये सिलाई को हमें खोलना होगा। तो इस तरीके से ये हमने इधर साइड कंप्लीट कर लिया। सेम तरीके से दूसरे साइड भी कंप्लीट कर लेना है। मार्जिन को आगे वाले पल्ले की तरफ ही रखना है। तो ये हमने यहाँ पर नीचे से पूरा रेडी कर लिया है। अब बची है हमारी पाइपिंग। तो पाइपिंग कैसे बन, वो सॉरी, हम यहाँ पर पाइपिंग नहीं बनाने वाले हैं, गले को तुर, तुरपाई वाला बनाने वाले हैं। तो हमने जो औरेब पट्टियाँ कट की थी अपने अस्तर से, उनको जोड़ना है। तो औरेब में ही इनको जोड़ेंगे और यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया इस तरीके से। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लेना है। सेम ऐसे ही जितनी भी पट्टियाँ हमें चाहिए उतनी सारी पट्टियाँ ले लेनी है और बस ऐसे ही ज्वाइंट लगाते चले जाना है। तो इस तरीके से इसे हम कट कर लेंगे ऐसे और बस इसको ऐसे ही जोड़ लेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो इस तरीके से ये हमने यहाँ पर पट्टियाँ हमें जितनी चाहिए थी उतना हमने जोड़ लिया। जोड़ने के बाद आगे से इसको बराबर से कट करेंगे और कट करने के बाद इसको हम इस तरीके से थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। जितनी हमारी पट्टी बढ़ रही होगी उतना हम बढ़ा लेंगे इसको। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने इसे बढ़ा लिया। बढ़ाने के बाद अब हम इसको पट्टी को खींच के नहीं लगाएंगे, बस इसको हम इस तरीके से आगे से एक बार फोल्ड किया, फिर से ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो ये हम डबल फोल्ड करके ले लेंगे। लेने के बाद अब हम गले को रखेंगे। गले को रखने के बाद यहाँ पर हम ऐसे इसे रखेंगे और बस इस तरीके से पूरे गले में इस पट्टी को लगा लेंगे। एक पैर का मार्जिन लेते हुए पूरे ही गले पे यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। और पट्टी को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हमें पाइपिंग नहीं बनानी है, हमें तुरपाई वाला गला बनाना है। तो हम पट्टी बिल्कुल भी नहीं खींचेंगे, नॉर्मल तरीके से इसे लगा देंगे। लगाने के बाद जहाँ पे एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हम कट कर लेंगे फिनिशिंग के साथ में और छोटे-छोटे से कट्स लगा लेंगे। लेकिन ध्यान रहे कट्स लगाते समय आपका सिलाई नहीं कटना चाहिए। और अब यहाँ पर जो हमारा मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को करते हुए ऊपर से एक बार सिलाई लगा देंगे। जो मार्जिन है उसे हम पट्टी की साइड को करेंगे और पूरे में सिलाई लगा लेंगे, ठीक। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया पूरे में। अब यहाँ पर आगे से क्या करेंगे, जितनी हमारी पट्टी है उसको पूरा अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे और बड़ी बखिया से सिलाई लगाएंगे। तो चलो यहाँ पर हम पूरे में सिलाई लगा के इसे रेडी कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स देख सकते हो इस तरीके से ये हमने यहाँ पर पूरा गला बना के रेडी कर लिया है। ये हमारा इतना blouse पूरा रेडी हो गया है। तो ये रहा आगे का और पीछे का पल्ला। और अब हमारा यहाँ पर केवल बचा है स्लीव्स लगानी। तो स्लीव्स कैसे लगानी है, उसमें हमें जॉइंट लगाना है, सारा कुछ करना है, काफ़ी टाइम लगेगा। तो उसको बिल्कुल डिटेल से आपको कल के वीडियो में बताऊंगी, बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल तरीके से। तो अगर आपको देखना है तो कल के वीडियो ज़रूर देखना, और अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।